आज मैं आप सब के लिए लेके आए हूँ घी मैसूर पाग की रेसिपी अगर आपका मैसूर पाग अच्छा नहीं बनता एकडम सौप्ट नहीं रहता या फिर वो सेट नहीं होता तो यह सब प्रोब्लम बिल्कुल नहीं होगी अगर आप इस अंदास से मैसूर पाग बना के तैयार करेंगी एकदम soft मुलायम ये बन जाएगा मैं इसे आपको पास सी दिखा रही हूँ कितना जादा ये अच्छा बना है एकदम soft है मुलायम है बिल्कुल मुह में घुलने वाला तो मैं इसे तोड़ के दिखाती हूँ जब आप इसे तोड़ेंगे तो easily ये तूट जाएगा बहुत जादा ये soft और मुलायम बना है एकदम perfect है तो चलिए बनाना सुरू करते हैं घी मैसूर पाक को यहाँ पर हम एक कब बेशन लेंगे यहाँ पर आप कोई भी मेशन ले सकते हैं मौटा हुए या बारीख हो लेकिन जड़ातर बारीख हो तो ज़्यादा अच्छा है मौटा इसमें ज़्यादा जरूवत नहीं रहती है तो यहाँ पर अब एक कड़ाई लेंगे और बेशन को हम डाल देंगे यहाँ पर बेशन पूरा एक कप है और मैंने यहाँ पर धीमी आच में इसे लगातार चलाते हुए बून कर तयार करना है इस समय आपको आच को बिल्कुल भी तेज नहीं करना है और धीमी आच में ही यह अच्छे से बून कर तयार हो जाएगा जब यह अच्छे से नहीं करना है हमें नहीं तो हमारी मिठाई का भी कलर चेंज हो जाएगा तो इस बात का भी धिहान रखना है इसलिए इसे धीमी आच में लगातार चलाते हुए भूनकर तयार करेंगे आप इस तरीके से मैसुर पाक बनाएंगे ना बहुत ही सौप्ट मुलायम बनेगा खाते रह जाएंगे और बस यह देखें अब बेशन अच्छे से भूनकर तयार हो गया है इससे खुसबू आने लगी थी और इसका मैंने कलर भी चेंज नहीं किया बढ़िया तरीके से धीमी आच में भूना है अब एक बरतन में इसे ठंड़ करके निकाल लेंगे तो यहां पर न और देखें यह भूना हुआ बेशन एकदम परफेक्ट है और इसका कलर भी चेंज नहीं हुआ है आप क्या करेंगे यहां पर हमें गी का इस्तिमाल करना है क्योंकि यह घी मैसूर पाग है तो यहां पर घर का गी बना ले सकते हैं या फिर मार्किट का जो भी आपके पास हो और धीरे-धीरे करके इसे मिला दिजिए आप इस मिठाई को रिफाइंड से भी बना सकते हैं लेकिन गी से जज़ादा अच्छी बनती है तो बस मैंने यहां पर गी का इस्तिमाल किया है अब मैंने यहां पर आदे कब गी इसमे डाल दिया है और इसे अच्छे से मिक्स किय कुछ इस तरह से यह बेटर बनके तयार हुआ है बहुत ज्यादा यह गीला नहीं है और बहुत ज़ड़ा यह टाइट नहीं है तो झाय है कुछ जिस तरह से मैंने यह कर लिया तो मेंड़ एक रहां लेंगे तो यहां पे यह कप चीनी के इस्तिमाल कर रहे हैं अगर आप मीठा थोड़ा कम पसंद करते हैं तो थोड़ा से चीनी को कम भी कर सकते हैं पर एक कप बिल्कुल परफेक्ट मेरिजर्मेंट है यहां पे आदे कप पानी डाल दीजिए एक कप चीनी में पानी बहुत ज़दा डालने की जरुद नहीं है और इसे लगात मिनेट बाद हम इसे चेक लगे तीन से चार मिनेट में यह देखेंगे साफ़े क दिख रही है और इसको इस तरह निकालेंगे ह्लका सा हम इस चासनी को ठंड़ा करेंगे और उंगलियों से इस तरह से चसे चेक लगी इसका तार बहुत ही बढ़िया बन के तयार होगा आप देखें कितना जादा इसमें तार आ गया है तो बस आज को आप बन कर दीजिए क्योंकि इससे जादा आज की अब हमें जरूरत नहीं है और देखें कितनी जादा ये उंगलियों पे गाड़ी जैसे दिख रही है तो एक दम परफेक्ट ये चासनी हो ग जी पेशन को दीरे दीरे डालते जाएए ताकि इसमें गुल्टे बगारा ना पड़ें और एकदम सौफ्ट मुलायम आपकी मिठाई बन के तयार हो इस समय अब हमारी गैस जो है बंद है और अब मैसे अच्छे से फेट के तयार कर रही हूँ और जैसे जैसे अब हम इसे च चलाएंगे क्योंकि कडाई अभी हमारी गरम है और यह इस तरह से थिक होना सुरू हो जाएगी लास्ट में हम दो चम्मच के करीब हम इसमें घी आट कर देंगे आप चाहो तो यह पूरा घी भी एट कर सकते हो लेकिन मैंने बस सिब दो चम्मच और डाला है और जो घी बच तो यह कडाई को पूरी तरह से छोड़ देगी और ज्यादा यह ठीक हो जाएगी और इस तरह से जब आप इससे फेटेंगे तो इससे क्या होगा जो आपकी मिठाई बनेगी एकदम सौप्ट मुलायम बनके तयार होगी तो इसे दो से तीन मिनट के लिए इसी कडाई में ब इससे लेंगे और उंगलीयों से इसतरी से गोला बनाएंगे तो इस गोले को है देखे चि पकना नहीं चाहिए इस तरह से जरा बन जाएगा बन जाएगा इसली इस रही चाहिए और जिस नहीं है तो पर्फट टयार है तो इसे ज़ो application Institute I say to knock it टो बस इसे साइड गढ़ेंगे और जिसमें भी आपको यह मिठाई सेट करनी है वो चीज हम ले लेंगे तो यहाँ पे आपको या केक टिन ले सकते हैं यहाँ पे लंच बॉक्स अध्या है और जब वो मिठाई को छिसिप फेट के हल्का ठंडा कर लिया था तभी मैंने इसमे डाला है इससे पहले मैंने बटर पेपर लगा दिया और इस तरह से ग्रीस कर दिया ताकि हमारी जो मिठाई है वो इजी तरीके से निकला है ऐसा करने से आपकी मिठाई बहुत ही परफेक्ट बनेगी और अच्छी बनके तयार होगी अब देखें इसे एक बार फिर चला क्योंकि हमने इससी तरह से छोड़ दिया था तो यह काफी थिक सा होने लगा है तो जल्दी से अब इसे पलट देंगे नहीं तो यह कडाई में ही सेट हो जाएगी तो बस इसे केक्टिन में हम डाल देते हैं अब मिठाई को इस तरह से मैं डाल के अच्छे से फैला दूंगी मैंने इस मिठाई को बहुत ही सिंपल रखा है महसूर पाग है क्योंकि यह खाने में बहुत ही टेश्टी बनता है और एकदम सौप्ट रहता है सबसे अच्छी बात है कि इसके लिए आपको बजार जाने की जूरत नहीं पड़ेगी जब भी कभी आपको मीठा बनाना हो तो इस तरीके से आप मीठा बनाईए बहुत ही टेश्टी बनके तयार होता है लास्ट में से अच्छी से चिकना कर दीजिए और थोड़ी दिर के लिए ऐसे ही छोड़ दीजिए दस मिनट बाद आप इसे चेक कर लीजिए ये देखें ये सेट हो जाएगा और तुरंत इसे पलट दीजिए और पलटने के बाद इसली ये निकल आएगा क्योंकि इस तरह से मैंने इसे डाला था अब इसे निकाल दिया है और इसका बटर पेपर भी साइट कर दीजिएगे अब मैं इसे आपको काट के दिखा रही हूँ कि कितना जादा ये सौप्ट मुलायम बनके तयार हुआ है जब भी आप इसे काटेंगे एकदम सौप्ट तरीके से ये कटकी तयार होगा और खाने में बहुत ही स्वादिश्ट लगता है तो देखें यहाँ पर आप पीस अपने हिसाब से छोटे बड़े कर सकते हैं मैंने इसे कुछ इस तरह से पीसिस में कट किया है तो घी मैसूर पाग हमारा बनके तयार हो गया है अगर आज की रेसिपी आप सब को अच्छी लगे तो जल्दी जल्दी लाइक करिएगा और मुझे कमेंट में बताइएगा कैसी लगे घी मैसूर पाग की मिठाई आपको और देखें मैं इसे आप आपको तोड़ के भी दिखा रही हूँ एकदम पास से दिखा रही हूँ कितनी जादा अच्छी बनके तयार हुई है सौप्ट है एकदम बिलकुल सौप्ट ये बनी है इसली ये तूट रही है मिलेंगे इसी तरह से और नई वीडियो में हम